यह कीनू का पौदा था और उसके नीचे जो है यह फूल वाले पौदे हैं यह देखिए यह देखिए मैं आओगा दिखाते आपको और यह है और इंज का जब यह पक जाएंगे तो यह बिल्कुल ही औरेंज कलर के हो जाएंगे लेकिन अभी यह क्रीन है और यह रही मुसम्मी चोटा सा पेड़ है लेकिन इसमें बहुत ही बढ़िया जो है अच्छे अच्छे मुसम्मी आई हुई है और यह आडू का पेड़ और यह है अनार का जिसमें फूब आएंगेन हैं और कुछ अनार भी लगे हुए है यह देखिए और पीछे देखिए वह लेमन का भी लगा हुआ पेड येलो हो गया लेमन इसमें और ये रे गुल दो दी फिर से और ये देखिए कितने सुन्दर जो हैं पॉट में मैंने फ्लावर प्लांट लगाया हुए और उसके उपर फिर से ये किनू का पेड़ है ये देखिए कितने किसमें किनू आया हुए हुआ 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 है और ये रहा बनाना का पेड़ एक केले का पेड़ भी है लगा हुआ अभी इसमें गुच्छा नहीं आया लेकिन अभी निकलने ही वाला है क्योंकि इसके जो पत्ते हैं बहुत ही बड़े बड़े निकलने शुरू हो गया तो यही पहचान होती है जबकि केला निकलना शुर यह देखें लेमन बहुत ज़्यादा भर भर के निकले हुए यह अब ज़्यादा आए अब ज़्यादा आए अब ज़्यादा आए और एक केले का पेड़े धर भी लगा हुआ है देखें कितना बढ़िया सा पेड़ा इसमें बहुत ही अच्छा और मीठा केला आता है और उसके नीचे है फिस से पाउम का पौदा है बहुती बढ़िया और अच्छी क्वालिटी का लेमन का पेड़ है इसमें बहुत ज़्यादा भर के मैं आपको जूम करके दिखाती हूं यह देखें बहुत ज़्यादा बहुत मात्रा में इसमें लेमन आयो मैं तो फ्रेंट्स ये रहे मेरे किचन गार्डगंड की छोटी सी वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए साथ ही मेरी वीडियो को लाइक और शेर भी कीजिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्का झाल